गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे भूगोल का Chapter 6। चैप्टर 5 तक हमने पढ़ लिया था, तो आज की क्लास में हम अध्ययन करेंगे भूगोल का Chapter 6। चैप्टर नेम है राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं। तो चलिए हम पढ़ते हैं राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं की कुछ बेसिक, ठीक है, थ्योरी। फिर उसके बाद हम इसी में क्वेश्चन भी पढ़ेंगे। तो चलिए हम बेसिक, बेसिक जो थ्योरी है हमारी उसको पढ़ते हैं, उसका अध्ययन करते हैं। यहाँ हम परिवहन, परिवहन से संबंधित, अ, चीज़ें पढ़ेंगे। तो देखिए यहाँ पर हेडिंग लिखी हुई है परिवर-, परिवहन के साधन। परिवहन के साधन कितने हैं? तो परिवहन के तीन साधन हैं। पहला है स्थल, दूसरा है जल और तीसरा है वायु। ठीक है, स्थल की बात करें तो स्थल के तीन पार्ट बताए गए हैं। पहला सड़क, दूसरा रेल प्र-, परिवहन, तीसरा है पाइपलाइन। ठीक है, और वहीं पे अगर जल की बात करें तो जल के जो है वो आंतरिक जल परिवहन, समुद्री जल प्र-, परिवहन, ये दो प्रकार का होता है परिवहन जल का। वायु के परिवहन की बात करें तो एक होता है घरेलू विमान सेवा, दूसरी होती है अंतरराष्ट्रीय विमान सेवा। और यहाँ पर घरेलू विमान सेवा के दो पार्ट होते हैं, पहला होता है सार्वजनिक प्राधिकरण, दूसरा होता है निजी विमान सेवा। तो इतने पार्टों में हमारा जो परिवहन है वो बटा हुआ है। ठीक है, परिवहन हमारे इतने पार्टों में बटा है, हमें इसी के अंदर इसी के बारे में ही अध्ययन करना है। तो चलिए चलते हैं, सबसे पहले हम पढ़ते हैं परिवहन। तो देखिए परिवहन की अगर बात करें तो परिवहन को ENGLISH में बोलते हैं ट्रांसपोर्ट। क्या बोलते हैं ENGLISH में? ट्रांसपोर्ट। पहला हमारा क्या था? स्थल परिवहन। तो स्थल परिवहन के बारे में बात करें तो जो भारत हमारा है वो विश्व के सर्वाधिक सड़क जाल वाले देशों में से एक है। जो भारत है वो विश्व के सर्वाधिक सड़क जाल वाले देशों में से एक है। मतलब सबसे ज़्यादा जो स्थल परिवहन का जो जाल फैला हुआ है, सड़क जाल, वो विश्व में भारत में सबसे ज़्यादा है। यह सड़क जाल लगभग 23 लाख किलोमीटर है। भारत में सड़क परिवहन रेल परिवहन से पहले प्रारंभ हुआ था। अगर सड़क परिवहन की बात करें तो सड़क परिवहन रेल परिवहन से पहले प्रारंभ हो गया था। ठीक है, चलिए आगे।
देखिए, अगर सड़क परिवहन की बात करें तो रेल परिवहन की अपेक्षा सड़क परिवहन की बढ़ती महत्ता निम्न कारणों से भी है। किन कारणों से है? पहला कारण है कि रेलवे लाइन की अपेक्षा सड़कों की निर्माण लागत बहुत ही कम है। ठीक है, रेलवे लाइन की अपेक्षा अगर बात करें तो सड़कों की निर्माण लागत बहुत कम है। अपेक्षाकृत ऊबड़ खाबड़ व विच्छिन्न भूभागों पर सड़कें बनाई जा सकती हैं, लेकिन रेलवे लाइन नहीं। ठीक है, चलिए अधिक ढाल प्रवणता तथा पहाड़ी क्षेत्रों में भी सड़कें निर्मित की जा सकती हैं। ठीक है, अपेक्षाकृत कम व्यक्तियों, कम दूरी, कम वस्तुओं के परिवहन में सड़क मितव्ययी है। ठीक है, मितव्ययी है और यह घर घर सेवाएं उपलब्ध करवाता है। ये क्या करता है? घर घर सेवाएं उपलब्ध करवाता है तथा सामान चढ़ाने व उतारने की लागत भी अपेक्षाकृत कम है। सड़क परिवहन अन्य परिवहन साधनों के उपयोग में एक कड़ी के रूप में भी कार्य करता है, जैसे सड़कें रेलवे स्टेशन, वायु व समुद्री पत्तनों को जोड़ती हैं। सड़कें रेलवे स्टेशन, वायु और समुद्री पत्तनों को जोड़ती हैं। ठीक है, तो ये था सड़क के बारे में। भारत में अगर सड़कों की सा क्षमता के आधार पर बात करें तो इन्हें छह इन्हें छह वर्गों में बांटा गया है। तो देखिए, हम पहले वर्ग की बात करते हैं तो पहला हमारा था, पहला हमारा जो था वो था स्वर्णिम चतुर्भुज। पहला नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा। पहला नंबर था यहाँ पे स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग। अगर स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग की बात करें तो ये सबसे पहला सड़क जो थी यही बनाई गई थी। ठीक है, तो देखते हैं इसके बारे में पढ़ लेते हैं। यह भारत सरकार ने बनवाई थी, कहाँ से कहाँ तक? तो देखिए, दिल्ली से कोलकाता, चेन्नई से मुंबई व दिल्ली को जोड़ने वाली छह लेन वाली महाराजमार्गों की सड़क परियोजना प्रारंभ की है। भारत सरकार ने दिल्ली से कोलकाता, चेन्नई से मुंबई व दिल्ली को जोड़ने वाली छह लेन वाली महाराजमार्गों की सड़क परियोजना प्रारंभ की है। इस परियोजना के तहत दो गलियारे प्रस्तावित हैं। प्रथम उत्तर से दक्षिण गलियारा जो श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है, और दूसरा द्वितीय गलियारे की बात करें तो पूर्व पश्चिम गलियारा जो सिलचर असम और पोरबंदर गुजरात को जोड़ता है।
इस महाराजमार्ग का प्रमुख उद्देश्य भारत के मेगा सिटी के मध्य की दूरी व परिवहन समय को न्यूनतम करना है। यह राजमार्ग परियोजना भारत के राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अधिकार क्षेत्र में है। अब इधर हम बात करें तो राष्ट्रीय राजमार्ग के बारे में, ये दूसरा हमारा जो राजमार्ग है वो कौन सा है? राष्ट्रीय राजमार्ग। राष्ट्रीय राजमार्ग के बात करें तो इसे ENGLISH में नेशनल हाईवे भी बोलते हैं। इसकी बात करें तो राष्ट्रीय राजमार्ग देश के दूरस्थ भागों को जोड़ते हैं। किसको जोड़ते हैं? देश के दूरस्थ भागों को जोड़ते हैं। ये प्राथमिक सड़क तंत्र हैं जिनका निर्माण व रख रखाव केंद्रीय लोक निर्माण विभाग के अधिकार क्षेत्र में है। अनेक प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग उत्तर से दक्षिण तथा पूर्व से पश्चिम दिशाओं में फैले हैं। दिल्ली व अमृतसर के मध्य ऐतिहासिक शेरशाह सूरी मार्ग राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या फर्स्ट के नाम से जाना जाता है। दिल्ली व अमृतसर के मध्य ऐतिहासिक शेरशाह सूरी मार्ग राष्ट्र देखिए यहाँ पे ये जो है ये है हमारे राष्ट्रीय राजमार्ग, ठीक है। तो ये राष्ट्रीय राजमार्ग कहाँ का है? तो ये है अहमदाबाद का, ठीक है, गुजरात का। ये वहीं का राष्ट्रीय राजमार्ग जो बना हुआ है आपको चित्र में दिखाई पड़ रहा है। इस तरह से जो होते हैं राष्ट्रीय मार्ग बने होते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। तो आगे तीसरा जो हमारा पॉइंट है वो है हमारा राज्य राजमार्ग। तीसरा जो पॉइंट है वो कौन सा नंबर है? राज्य राजमार्ग। राज्य राजमार्ग की बात करें तो इसे ENGLISH में स्टेट हाईवे बोलते हैं। राज्यों की राजधानियों को जिला मुख्यालयों से जोड़ने वाली सड़कें, राज्यों की राजधानियों को जिला मुख्यालयों से जोड़ने वाली सड़कें राज्य राजमार्ग कहलाती हैं, ठीक है। राज्यों की राजधानियों को जिला मुख्यालयों से जोड़ने वाली सड़कें राज्य राजमार्ग कहलाती हैं। राज्य तथा केंद्र शासित केंद्र शासित क्षेत्रों में इनकी व्यवस्था का निर्माण तथा निर्माण जो व्यवस्था की गई है इनकी और निर्माण का दायित्व तो राज्य के सार्वजनिक निर्माण विभाग के पास होता है, ठीक है। इनका जो निर्माण कार्य होता है ये राज्य के सार्वजनिक निर्माण विभाग के पास होता है। चौथा यहीं पे पॉइंट की बात करें तो चौथा हमारा जो पॉइंट है वो है जिला मार्ग। जिला मार्ग की अगर बात करें तो ये सड़कें जिले के विभिन्न प्रशासनिक केंद्रों को जिला मुख्यालय से जोड़ती हैं। ये सड़कें जिले के विभिन्न प्रशासनिक केंद्रों को जिला मुख्यालय से जोड़ती हैं। इन सड़कों की व्यवस्था का उत्तरदायित्व तो जिला परिषद का है। किसका है? जिला परिषद का है।
यहीं पे हम अन्य सड़कों की अगर बात करें तो अन्य सड़कें हमारा कौन सा पॉइंट है, फिफ्थ पॉइंट, ठीक है, फिफ्थ जो हमारा नंबर है वो है अन्य सड़कें। अन्य सड़कें के बारे में अगर बात करें तो इस वर्ग के अंतर्गत वे सड़कें आती हैं जो ग्रामीण क्षेत्रों तथा गांवों को शहरों से जोड़ती है। जो क्या करती है, ग्रामीण क्षेत्रों तथा गांवों को शहरों से जोड़ती हैं। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क परियोजना, इसके तहत इन सड़कों के विकास को विशेष प्रोत्साहन मिला है। इस परियोजना के कुछ विशेष प्रावधान हैं जिसमें देश के प्रत्येक गांव को प्रमुख शहरों से पक्की सड़कों, ठीक है, सड़कें जिन पर वर्ष भर वाहन चले उसे बोलते हैं पक्की सड़कें, गांव को प्रमुख शहरों से जोड़ना प्रस्तावित किया गया है। इसमें क्या किया गया कि प्रत्येक गांव को प्रमुख शहरों से जोड़ना प्रस्तावित किया गया है। अगला हमारा जो नंबर है, जो सिक्स पॉइंट है हमारा, ठीक है, तो हम सिक्स पॉइंट की बात करते हैं। यहाँ पे सिक्स पॉइंट में हमारा कौन सा है, सीमांत सड़कें। सीमांत सड़कों की बात करें तो जब ऊपर बनी हुई सड़कें थी, उपरोक्त सड़कों के अतिरिक्त भारत सरकार प्राधिकरण के अधीन सीमा सड़क संगठन भी आता है, जो देश के सीमांत क्षेत्रों में सड़कों का निर्माण व उनकी देख रेख करता है। यह संगठन 1960 में बनाया गया, जिसका कार्य उत्तर तथा उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में सामरिक महत्व की सड़कों का विकास करना था। इन सड़कों के विकास से दुर्गम क्षेत्रों में अभिगम्यता बढ़ी है, ठीक है, क्या बढ़ी है, अभिगम्यता बढ़ी है, तथा ये इन क्षेत्रों के आर्थिक विकास में भी सहायक हुई है, ठीक है। तो ये था सीमांत सड़कें, ये आर्थिक विकास में भी सहायक हुई हैं। ये हैं पहाड़ी रास्ते, दिख रहा है इस तरह के ये पहाड़ी, ये रास्ते आपको दिखाए बनाए गए हैं, इनके बारे में बात की गई है। तो इस तरह से ये पहाड़ी रास्ते हैं, ठीक है। आगे देखिए तो आगे आपको फिगर में दिख रहा होगा, ये उत्तरी पूर्वी जो सीमा सड़क पर यातायात किया गया है, ये अरुणाचल प्रदेश का फिगर है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में उत्तरी पूर्वी सीमा सड़क पर यातायात इस तरह से किया जाता है, ये फिगर आपको दिखाई पड़ रहा है। हम बात करते हैं रेल परिवहन की, तो रेल परिवहन की बात करें तो भारत में अगर रेल की बात करें, रेल परिवहन की, तो वस्तुओं तथा यात्रियों के परिवहन का ये प्रमुख साधन है। किसका?
वस्तुओं तथा यात्रियों के परिवहन का ये प्रमुख साधन है। रेल परिवहन अनेक कार्यों में सहायक है। जैसे बात करें तो व्यापार में, भ्रमण में, तीर्थ यात्राओं में और लंबी दूरी तक सामान का परिवहन करने में, इन सब चीज़ों में अगर बात करें तो जो रेल परिवहन है ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आगे बात करें पाइपलाइन की, तो पाइपलाइन की अगर बात करें तो भारत के परिवहन मानचित्र पर पाइपलाइन एक नया परिवहन का साधन है। अब कैसे पाइपलाइन एक परिवहन का साधन है? पहले पाइपलाइन का उपयोग शहरों व उद्योगों में पानी पहुंचाने हेतु होता था। आज इनका उपयोग कहाँ पे हो रहा है? तो आज इसका प्रयोग कच्चा तेल, पेट्रोल उत्पाद तथा तेल से प्राप्त प्राकृतिक तथा गैस क्षेत्र से उपलब्ध गैस शोधनशालाओं, उर्वरक कारखानों व बड़े ताप विद्युत गृहों तक पहुंचाने में किया जाता है। ठीक है, पाइपलाइन का प्रयोग कहाँ? उर्वरक कारखानों में और बड़े ताप विद्युत गृहों तक पहुंचाने में इसका प्रयोग किया जाता है। देखिए जो पाइपलाइन है तो पाइपलाइन देश में इसके तीन प्रमुख जाल हैं। देश में पाइपलाइन परिवहन के तीन प्रमुख जाल हैं। पहला जाल ऊपरी असम के तेल क्षेत्रों से गुवाहाटी, बरौनी व इलाहाबाद के रास्ते कानपुर, उत्तर प्रदेश तक। इसकी एक शाखा बरौनी से राजबंद होकर हल्दिया तक भी है और दूसरी राजबंद से मौरी ग्राम तक तथा गुवाहाटी से सिलीगुड़ी तक है। ठीक है, ऊपरी असम के जो तेल क्षेत्रों में जो इसकी गुवाहाटी है वो बरौनी और इलाहाबाद के रास्ते कानपुर तक, और इसकी एक शाखा बरौनी से राजबंद होकर हल्दिया तक है, दूसरी राजबंद से मौरीग्राम तक तथा गुवाहाटी से सिलीगुड़ी तक है। दूसरी बात करें तो गुजरात में सलाया से वीरम गांव, मथुरा, दिल्ली व सोनीपत के रास्ते पंजाब में जालंधर तक। इसकी अन्य शाखा अन्य शाखा बडोर देखिए इसकी अन्य शाखा वडोदरा के निकट कोयली को चकसू व अन्य स्थानों से जोड़ती है। अगर दूसरी बात करें, दूसरे नंबर की बात करें तो गैस पाइपलाइन गुजरात में हजीरा को उत्तर प्रदेश में जगदीशपुर से मिलाती है या मध्य प्रदेश के विजयपुर के रास्ते होकर जाती है। इसकी शाखाएं राजस्थान में कोटा, उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर, बबराला व अन्य स्थानों पर हैं। तो हमने पाइपलाइन परिवहन के बारे में बात की, अब हम बात करेंगे जल परिवहन की। जल परिवहन की बात करते हैं तो देखिए जो भारत में लोग हैं वो अनंत काल से, मतलब बहुत समय पहले से समुद्री यात्राएं करते रहे हैं। इसके ना, नाविकों ने दूर तथा पास के क्षेत्रों में भारतीय संस्कृति व व्यापार को फैलाया है। जल परिवहन परिवहन का सबसे सस्ता साधन है। यह भारी व स्थूलकाय वस्तुएं ढोने में अनुकूल है। यह परिवहन साधनों में ऊर्जा सक्षम तथा पर्यावरण अनुकूल है। भारत में अंतःस्थलीय नौ संचालन जलमार्ग चौदह हजार पाँच सौ किलोमीटर लंबा है। अगर भारत में इसकी बात करें, भारत में अंतःस्थलीय नौ संचालन जलमार्ग की जो सीमा है वो है चौदह हजार पाँच सौ किलोमीटर। देखिए ये फिगर किसका है, तो ये फिगर की अगर बात करें तो उत्तर पूर्वी राज्यों में आंतरिक जलमार्ग परिवहन जो है ये उसी का फिगर है। इस तरह से उत्तर पूर्वी राज्यों में आंतरिक जलमार्ग परिवहन होता है और ये अत्यधिक महत्वपूर्ण भी है। देखिए ये जल के भीतर परिवहन होता है, ठीक है। तो इस तरह से आंतरिक जो जलमार्ग परिवहन बना होता है और इसे ही हम आंतरिक जलमार्ग परिवहन कहते हैं। आपको दिखाई पड़ रही है इस तरह से गाड़ियाँ, और ये इधर जल दिखाई पड़ रहा है, इधर भी ये जल दिखाई पड़ रहा है। देखिए यहाँ पे कुछ निम्न जल जो जलमार्ग हैं उनको भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है। पहले अगर बात करें तो हल्दिया से इलाहाबाद के मध्य जो गंगा जलमार्ग है वो 1620 किलोमीटर लंबा है, उसे हम लोग बोलते हैं नौगम्य जलमार्ग संख्या फर्स्ट। इसे क्या बोलते हैं? नौगम्य जलमार्ग संख्या फर्स्ट भी बोलते हैं। सदिया और धुबरी के मध्य आ, आ, जो बात करें सदिया और धुबरी के मध्य की बात करते हैं तो आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर लंबा ब्रह्मपुत्र नदी जलमार्ग है, इसे बोलते हैं नौगम्य जलमार्ग संख्या टू, ठीक है। वहीं पे तीसरा अगर बात करें तो तीसरा जो जलमार्ग है हमारा वो है केरल से पश्चिम तटीय नहर तक।
ठीक है, इसकी जो आ, मतलब इसकी जो दूरी है वो है 205 किलोमीटर। इसे हम लोग नौगम्य जलमार्ग संख्या थर्ड बोलते हैं। आगे दो जो है हमारी काकीनाडा और पुडुचेरी, ठीक है, नहर स्ट्रेच के साथ साथ गोदावरी और कृष्णा नदी का विशेष विस्तार है यहाँ पे, और इसकी जो है दूरी वो 1078 किलोमीटर है। इसे राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या चार बोलते हैं। अगली बात करेंगे तो ये है माताई मतई नदी, ठीक है, महानदी के डेल्टा चैनल ब्रह्मणी नदी और पूर्वी तटीय नहर के साथ ब्रह्मणी नदी का विशेष विस्तार है यहाँ पे, और इसकी दूरी है 588 किलोमीटर। इसे बोलते हैं राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या फाइव, ठीक है, ये है राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या फाइव। आगे बात करते हैं हम प्रमुख समुद्री पत्तनों की। तो देखिए भारत में कितने समुद्र पत्तन है, कितनी समुद्री दूरी है, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे बात करते हैं तो सात हजार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर लंबी समुद्री तट रेखा के साथ बारह प्रमुख तथा एक सौ सत्तासी मध्यम व छोटे पत्तन हैं, ठीक है। ये प्रमुख पत्तन देश का पंचानवे प्रतिशत विदेशी व्यापार संचालित करते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के कक्ष में कांडला पत्तन पहले पत्तन के रूप में विकसित किया गया था। जब स्वतंत्रता प्राप्त हो गई थी भारत में तो उस समय कच्छ में था पहला जो कांडला पत्तन वो विकसित किया गया था। ऐसा देश विभाजन से कराची पत्तन की कमी को पूरा करने तथा मुंबई से होने वाले व्यापारिक दबाव को कम करने के लिए था। कंडाला जो था एक ज्वारी पत्तन था। ये जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात के औद्योगिक तथा खाद्यान्नों के आयात निर्यात को संचालित करता था। मुंबई यहाँ पे सबसे बड़ा पत्तन माना जाता था। मुंबई वाला जो पत्तन था वो सबसे बड़ा पत्तन माना जाता था, जिसके प्राकृतिक खुले विस्तृत व सुचारू पोताश्रय भी हैं, ठीक है। तो इसके मतलब काफी फैले हुए और सुचारू क्या है, पोत भी हैं। इसी कड़ी में देखें तो देखिए ये है न्यू मंगलौर पत्तन, ठीक है। इसमें यहाँ पे टैंकर द्वारा कच्चे तेल का निर्वहन किया जा रहा है, ठीक है। तो ये पत्तन जो है न्यू मंगलौर पत्तन, ठीक है, इसके द्वारा किसका, कच्चे तेल का यहाँ पे निर्वहन किया जाता है। तो इस तरह से होते हैं पत्तन, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं।
आगे हम बात करते हैं वायु परिवहन के बारे में। हमने जल परिवहन पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे वायु परिवहन के बारे में। तो वायु परिवहन के बारे में बात करें तो आज की बात करें तो आज जो वायु परिवहन है ये तीव्रतम, आरामदायक व प्रतिष्ठित परिवहन का साधन है। इसके द्वारा अति दुर्गम स्थानों जैसे ऊंचे ऊंचे पर्वत, मरुस्थलों, घने जंगलों, लंबे समुद्रों, रास्तों को सुगमता से पार किया जा सकता है। वायु परिवहन के अभाव में देश के उत्तरी पूर्वी राज्यों के विषय में सोचें, जहां बड़ी नदियां, विच्छिन्न धरातल, घने जंगल, निरंतर बाढ़ आदि एक सामान्य बात है। हवाई यात्रा ने इसे अधिक अभिगम्य बना दिया है। मतलब हवाई यात्रा से जब से यात्रा करने लगे लोग तो यहाँ से ये सरल हो गई है यात्रा। हवाई यात्रा करने पर लोग जल्दी पहुँच जाते हैं और उन्हें क्या होता है, टाइम अपना ज़्यादा वेस्ट नहीं करना पड़ता। इस तरह से ये जो साधन है ये क्या हो गया है, अभिगम्य बन गया है। ठीक है, देखिए ये है हवाई परिवहन। ठीक है, यहाँ पे देखिए इस तरह से ये होता है हवाई परिवहन, दिखाई दिखाई पड़ रहा है। ये यहाँ पे इस तरह से होती है और ये लगी होती है यहाँ पे पीछे जो लगा होता है इसके। ठीक है, ये यहाँ पे लोग बैठते हैं और आराम से इसमें यात्रा जल्दी से करते हैं। देखिए इसी के बारे में थोड़ा सा और बात करें तो सन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में अगर बात करें सन की यहीं पे, तो सन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण किया गया। व्यवहारिक तौर पर इंडियन, अगर व्यवहारिक तौर पर बात करें तो इंडियन एयरलाइंस या इसे बोलेंगे एलायंस एयर, क्या बोलेंगे, एलायंस एयर तथा कई निजी एयरलाइंस घरेलू विमान सेवाएं उपलब्ध कराती हैं। यहाँ पे बात करें तो सन उन्नीस सौ तिरपन में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण किया गया और व्यवहारिक तौर पर इंडियन एयरलाइंस, एलायंस एयर तथा कई निजी एयरलाइंस घरेलू विमान सेवाएं उपलब्ध कराती हैं। यहीं पे अगर संचार सेवाओं की बात करें तो देखिए जब से मानव पृथ्वी पर अवतरित हुआ है, संचार सेवा की बात करते हैं तो देखिए जब से जो मानव का जन्म हुआ है पृथ्वी पर, ये पृथ्वी पर वो पैदा हुआ है, आया है, उसने विभिन्न संचार माध्यमों का प्रयोग किया है। लेकिन आधुनिक समय में बदलाव की जो गति है वो तीव्र है। संदेश प्राप्त करता या संदेश भेजने वाले के गतिविहीन रहते हुए भी लंबी दूरी लंबी दूरी का संचार अब बहुत आसान है। निजी दूरसंचार तथा जनसंचार, यहाँ पे दो प्रकार के हैं, क्या है? निजी दूरसंचार और जनसंचार में कौन कौन से आते हैं? तो दूरदर्शन, रेडियो, समाचार पत्र समूह, प्रेस तथा सिनेमा आदि देश के प्रमुख संचार साधन हैं। भारत का जो डाक संचार है ये विश्व का सबसे बड़ा तंत्र माना जाता है। भारत का डाक संचार जो तंत्र है वो सबसे विश्व का बृहत्तम या बड़ा, ठीक है, तंत्र माना जाता है। यहीं पे अगर बात करें तो राष्ट्रीय राजमार्ग एट पर, ये राष्ट्रीय राजमार्ग एट दिखाई पड़ रहा है आपको, जहाँ पे ये सड़क जा रही है, वहाँ पर एक आपातकालीन कॉल बॉक्स की सुविधा भी उपलब्ध कराई जाती है। देखिए ये है आपातकालीन कॉल बॉक्स, मतलब आपको अगर कॉल करनी हो और वहाँ कहीं पे आपके पास मोबाइल ना हो या किसी तरह से आपको बहुत अर्जेंट कॉल करनी हो तो ये आपातकालीन जो कॉल है यहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए यहीं पे अगर बात करें तो दूरसंचार तंत्र में भारत एशिया महाद्वीप में अग्रणी है। दूरसंचार तंत्र में अगर बात करें तो भारत एशिया महाद्वीप में सबसे आगे स्थान रखता है दूरसंचार तंत्र में। नगरीय क्षेत्रों के अतिरिक्त भारत के दो तिहाई से अधिक गांव एसटीडी, ठीक है, एसटीडी दूरभाष सेवा से जुड़े हुए हैं, ठीक है। दो तिहाई से जो अधिक लोग हैं गांव के वो एसटीडी दूरभाष से सेवा से जुड़े हुए हैं। आगे बात करते हैं तो आगे बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के बारे में अगर बात करेंगे, ठीक है, तो देख लीजिए राज्यों व देशों में, ठीक है, राज्यों और देशों दोनों में व्यक्तियों के बीच वस्तुओं का जो आदान प्रदान क्या कहलाता है? व्यापार कहलाता है। राज्यों और देशों में व्यक्तियों के बीच वस्तुओं का आदान प्रदान व्यापार कहलाता है। बाजार एक ऐसी जगह है जहां इसका विनिमय होता है दो देशों के मध्य, या व्यापार अगर यही व्यापार दो देशों के मध्य करते हैं, ठीक है, अगर हम राज्य और देशों के मध्य व्यापार करते हैं तो वो व्यापार केवल कहलाता है। क्या कहलाता है? व्यापार। लेकिन अगर यही व्यापार हम दो देशों के मध्य करते हैं तो ये कहलाता है अंतरराष्ट्रीय व्यापार। क्या कहलाता है? अंतरराष्ट्रीय।